अस्सलाम वालेकुम बच्चों, गुड मॉर्निंग चिल्ड्रन। बच्चों, आज हम पार्ट फोर पानी और धूप कविता का रीडर कार्य करेंगे। आप ध्यान से इस वीडियो क्लिप को देखिए। Reader exercises page number 26, 27 शुरू कर कर तो चलिए हम शुरू करते हैं पेज नंबर 26 लिखित कार्य। फर्स्ट बेट, कविता को ध्यान से पढ़कर पंक्तियाँ पूरी करो। बच्चों, आप लोग कविता पढ़े हैं ना पानी और धूप की, वो कविता को ध्यान से पढ़िए और यहाँ पर पंक्तियाँ पूरी करिए। अभी अभी डैश, अभी अभी थी धूप बरसने, अभी अभी थी धूप बरसने, लगा कहाँ से ये पानी, किसने फोड़ घड़े बादल के, की है इतनी शैतानी। बच्चों, ये ध्यान से पढ़िए और अपनी रीडर में नीट हैंडराइटिंग से लिखिए। अभी अभी थी धूप बरसने, लगा कहाँ से ये पानी, किसने फोड़ घड़े बादल के, की है इतनी शैतानी। बच्चों, पेज नंबर 27 निकालिए। सेकंड बिट, बच्चों दिए गए शब्दों के सही लिंग में राइट का निशान लगाओ। बच्चों, लिंग माने जेंडर, लिंग माने जैसे फेमिनाइन और मस्कुलाइन जेंडर होते हैं इंग्लिश में, जैसे मेल फीमेल, वैसा यहाँ पर भी हमें देखना है, पहचानना है कि हाथी क्या है। हाथी क्या है, स्त्रीलिंग, स्त्रीलिंग माने फेमिनाइन, पुल्लिंग माने मस्कुलाइन, फीमेल मेल। हाथी क्या है बच्चों, मेल या फीमेल? हाथी पुल्लिंग है, हाथी पुल्लिंग है, पुल्लिंग पे राइट डालिए बच्चों। बादल, बादल क्या है बच्चों? बादल स्त्रीलिंग या पुल्लिंग? पुल्लिंग है बच्चों, पुल्लिंग पे राइट डालिए। सूरज, सूरज क्या है बच्चों? सूरज स्त्रीलिंग या पुल्लिंग? पुल्लिंग है बच्चों, पुल्लिंग पे राइट डालिए। माँ, माँ क्या है बच्चों? माँ क्या है? माँ स्त्रीलिंग है, स्त्रीलिंग, स्त्रीलिंग पे राइट डालिए। पुल्लिंग रॉन्ग, स्त्रीलिंग पे राइट डालिए बच्चों। थर्ड बिट, मिलते जुलते शब्दों को समान तुक वाले शब्द कहते हैं। बच्चों, जैसे इंग्लिश में राइमिंग वर्ड्स कहते हैं, सेम प्रोनाउंसिएशन, सेम आवाज़ आती है, उसे समान तुक वाले शब्द कहते हैं। समान तुक वाले शब्दों का मिलान करो, मैच करिए। बच्चों, यहाँ पर वर्ड्स है, उसको आपको मैच करना है।
जैसे अभी, अभी का राइमिंग वर्ड जैसे समान तुक, जिसकी आवाज़ सेम आनी चाहिए, आवाज़ सेम आनी चाहिए। अभी, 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 इसकी आवाज़ मिलती जुलती तुक वाला शब्द है ये राइमिंग वर्ड। कभी, अभी, कभी। पानी, पानी, नानी, पानी, नानी, पानी, नानी। देखो बच्चों, आवाज़ सेम आ रही है ना? जो आवाज़ सेम आती है उसे हम समान तुक वाले शब्द कहते हैं, जैसे राइमिंग वर्ड्स। घर पर, घर पर, इसको यहाँ पर जोड़िए बच्चों, सेम आवाज़ आ रही है ना, घर पर। इतनी, कितनी, इतनी, कितनी, इन दोनों को जोड़िए बच्चों, मिलान करिए इनका। घड़े, घड़े, पड़े, घड़े, पड़े, सेम आवाज़ आ रही है ना बच्चों, इसे समान तुक वाले शब्द कहते हैं। बंद, मंद, बंद, मंद, इन दोनों का मिलान करिए बच्चों। सुना, बुना, सुना, बुना, ये सेम आवाज़ है बच्चों, राइमिंग वर्ड्स कहते हैं और हिंदी में समान तुक वाले शब्द कहते हैं। बच्चों आप ध्यान से देखिए और अपनी रीडर में करिए। फोर्थ बिट, दिए गए प्रश्नों के सही उत्तर में राइट का निशान लगाओ बच्चों। का, किसने अपने घर का दरवाज़ा बंद कर लिया है? किसने अपने घर का दरवाज़ा बंद कर लिया है? किसने किया बच्चों? किसने अपने घर का दरवाज़ा बंद कर लिया बच्चों? बादल ने, सूरज ने, घड़े ने। सूरज ने, सूरज ने बंद कर लिया अपने घर का दरवाज़ा। राइट डालिए बच्चों यहाँ। ख, जोर जोर से कौन गरज रहा है? जोर जोर से कौन गरज रहा है? कौन गरज रहा है बच्चों? सूरज, माँ या बादल? बादल। बादल पे राइट का निशान लगाइए बच्चों। बादल इज़ द राइट आंसर. बच्चों आज हम अपनी क्लास में यहीं तक ख़त्म करते हैं। अगले का वर, अगला वर्क हम अगली कक्षा में पूरा करेंगे। आप ध्यान से इस वीडियो क्लिप को देखिए और अपनी रीडर में अच्छे ध्यान से नीट राइटिंग से लिखिए बच्चों। धन्यवाद। बच्चों आगे का रीडर कार्य हम अगली कक्षा में करेंगे। तब तक के लिए थैंक यू, टेक केयर।